हेयर लॉस, बाल झड़ना, आपकी दुखती रग पे हाथ रख दिया ना मैंने। अब आपके लिए गुड न्यूज़ है, हमारे साथ Baithki में आज मौजूद हैं Saloni Anand, co founder Traya. Welcome to Lallantop Saloni.
शुक्रिया।
Hair loss के पीछे क्या-क्या वजह हो सकती हैं, क्यों होता है इतना हेयर लॉस?
Ayurveda में ये चीज़ लिखी गई है स्क्रिप्चर में, हेयर लॉस एक बीमारी नहीं है, हेयर लॉस एक साइन है या एक तरीका है बॉडी को आपको बताने का कि अंदर कुछ गड़बड़ है। लेकिन इसकी रफ्तार डिपेंड करती है बहुत सारी अंदरूनी चीज़ों की वजह से, आपकी डाइजेशन, स्ट्रेस, आप कैसे सो रहे हैं, स्लीप, स्लीप मतलब आप ठीक से सो पा रहे हैं छः से आठ घंटे।
कैसे सो रहे हैं?
35% ऑफ विमेन जो Traya के पास आती हैं उन्हें कोई ना कोई Nutrition डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी होती है, मोस्ट कॉमन एनीमिया जिसे कहते हैं हेमोग्लोबिन की कमी। मैं कितना भी तेल लगा लूं, कितने भी Shampoo लगा लूं, जब तक मैं मेरे खून में हेमोग्लोबिन का लेवल ठीक नहीं करूंगी वो बाल झड़ना ठीक नहीं होगा।
जितने भी पुरुष हैं सबके बाल यहीं से कम होना स्टार्ट होते हैं और महिलाओं में मेजरली मैंने यहाँ पे देखा है। क्या वाकई कुछ ऐसा है?
आप सेंटर पार्टीशन कीजिए, आपकी मांग निकालिए और आपकी मांग कितनी पतली या मोटी है उससे आपको पता चलेगा कि आप किस stage of female pattern hair loss हो। तो अगर आपके सर में बाल बहुत कम हैं और आपको फीमेल पैटर्न हेयर लॉस है तो वो मांग चौड़ी होती जाएगी।
कुछ ऐसा कोई नंबर है क्या कि दिन में कितने बाल झड़े तो ये नॉर्मल है?
कम से कम 150 से 200 बाल दिन के झड़ने चाहिए। लोग सोचते हैं मेरा you know hair fall हो गया और उसमें 10 हाथ में बाल आ रहे हैं, उसे वो Hair Fall नहीं है।
बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ऐसे राहत की सांस ली होगी कि चलो कुछ ऐसी गड़बड़ नहीं हो रही हमारे साथ।
स्पेशली लड़कियां, क्योंकि हमारे लंबे बाल होते हैं, जब 10 भी गिरे तो हमें ऐसे लगता है ये तो बहुत सारे बाल गिरे हैं।
हाँ जी, कि अब तो कुछ बचेगा ही नहीं। क्या वाकई पानी से असर पड़ता है बालों पर? क्या हेयर लॉस होता है?
एक एनसीआर और एक बैंगलोर, दो सिटी हम बहुत सुनते हैं कि हमारा तो पानी की वजह से हो रहा है। आप बाहर जाके एक पैकेट सिगरेट पी रहे हो और ब्लेम पानी को कर रहे हो।
बहुत लोग ऐसे भी हैं जो रोज़ Shampoo करते हैं।
ये पूरी दुनिया जो एंटी Hair Fall Shampoo बेच रही है, मेरे हिसाब से एंटी Hair Fall Shampoo एक मिथ है। अगर आप मुझे पूछे डाइट वर्सेस Shampoo, हर जगह हर ब्रांड बस Shampoo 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 के बारे बातें कर रही है। कोई ये तो बोल ही नहीं रहा कि खाना क्या है। लोग अंडा लगा रहे बालों पे, खा लो।
<laughs>
अनियन जूस बना रहे लगा रहे बालों पे, खा लो।
हाँ। हेयर लॉस, बाल झड़ना, बाल पतले हो जाना और पतले बालों की वजह से गंजापन दिखना। आपकी दुखती रग पे हाथ रख दिया ना मैंने। अरे हर दूसरा इंसान हेयर लॉस से परेशान है। अब ऐसे में कोई कहता है कि ये वाला तेल लगा लो, हेयर लॉस रुक जाएगा, कोई कहता है ये दवाई खा लो, ये वाला प्रोडक्ट इस्तेमाल कर लो, ये Shampoo का इस्तेमाल कर लो, हेयर लॉस एकदम बंद हो जाएगा। और आप सब कुछ ट्राई करते हैं पर असर कुछ नहीं होता और पैसे बर्बाद। ऐसे में इंसान सिर्फ ये चाहता है कि कोई ऐसा मिल जाए जो एक बार सही सही बता दे कि आखिर करना क्या है और इसका असर भी देखने को मिले।
अब आपके लिए गुड न्यूज़ है, हमारे साथ Baithki में आज मौजूद हैं Saloni Anand, co-founder Traya, जो हेयर लॉस से जुड़े आपके जितने भी सवाल हैं, जितने भी डाउट्स हैं, सब क्लियर करेंगी और सबके जवाब देंगी। Welcome to Lallantop Saloni, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया।
अब हेयर लॉस एक ऐसी चीज़ है जिससे हर इंसान परेशान है। इनफैक्ट इस टाइम जितने लोग इस कमरे में मौजूद हैं, जो शूट कर रहे हैं, वो भी परेशान हैं, इंक्लूडिंग मी। मैं आपको सच सच बताऊं तो मेरे बाल अभी एक दो महीने पहले तक कमर तक थे, लंबे थे, एंड इतने ज़्यादा बाल झड़ने लगे मेरे कि मुझे कटवाने पड़े अपने बाल। और मैंने ये सोचा कि अगर शायद छोटे हो जाएं तो मैनेजेबल हो जाएगा, हेयर लॉस रुक जाएगा, पर ऐसा हुआ नहीं। तो सबसे पहले तो जो बेसिक सवाल हर इंसान के मन में है उससे शुरू करते हैं कि हेयर लॉस के पीछे क्या-क्या वजह हो सकती हैं, क्यों होता है इतना हेयर लॉस?
हम्म, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छी शुरुआत। हेयर लॉस और Hair Fall के बहुत सारे रीजंस होते हैं। हेयर लॉस, Hair Fall के टाइप्स भी होते हैं। uh, तो पहले मेल फीमेल अलग से बात करेंगे क्योंकि बहुत अलग दो बॉडीज़ हैं।
हम्म, हम्म।
तो मेन में सबसे कॉमन टाइप का हेयर लॉस होता है जिसमें गंजापन होने लगता है, चाहे वो यहाँ से शुरू होने लगता है या यहाँ होता है, उसे कहते हैं मेल पैटर्न हेयर लॉस। ये हेयर लॉस होता है जेनेटिक रीज़न की वजह से कि मुझे हो रहा है, लेकिन इसकी रफ्तार डिपेंड करती है बहुत सारी अंदरूनी चीज़ों की वजह से। आपकी डाइजेशन, आपकी अब्जॉर्प्शन, आपकी बॉडी में क्या Nutrition है या क्या डेफिशिएंसीज है, स्ट्रेस, आप कैसे सो रहे हैं, स्लीप, स्लीप मतलब आप ठीक से सो पा रहे हैं छः से आठ घंटे या आपकी डिस्टर्ब्ड स्लीप है, स्ट्रेस लेवल क्या है, ये सारी चीज़ों पे डिपेंड, और भी काफ़ी चीज़ें जैसे कि लाइफस्टाइल, स्मोकिंग, इन सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है हेयर लॉस की स्पीड, और इसलिए ये सारे बन जाते हैं causes of hair loss in men.
कैसे सो रहे हैं?
और अगर फीमेल में बात करें तो ये सारे तो हैं ही हमारी लाइफ में प्रॉब्लम, पर हमारे पास एक एडिशनल प्रॉब्लम है और वो हो जाती है पीसीओएस, थायराइड, हार्मोनल इम्बैलेंसेस। तो जब हमारे हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं तो हेयर, हेयर लॉस हो जाता है। अब फीमेल में एक और टाइप का Hair Fall है जो काफ़ी कॉमन होता है, उसे कहते हैं टेलोजन एफ्लूवियम। टेलोजन एफ्लूवियम वो होता है जिसमें गंजापन नहीं होता पर बाल झड़ते हैं।
हम्म।
आप कंघी करें तो झड़ रहे हैं, धोए तो झड़ रहे हैं, नाली में बाल दिख रहे हैं, हर जगह ऐसे लग रहा है कि इस रेट पे अगर झड़ते रहे तो बस सब खत्म हो जाएगा। तो इसे कहते हैं टेलोजन एफ्लूवियम। ये जो टाइप ऑफ Hair Fall होता है ये कुछ ऐसी चीज़ की वजह से होता है जिस जो बॉडी को एक शॉक लगी होती है और उसके छः महीने बाद ये Hair Fall शुरू होता है। शॉक हो सकता है कि पोस्टपार्टम Hair Fall जो होता है ना कि आपने एक बच्चा डिलीवर किया है, आपकी बॉडी इतनी स्ट्रेन में गई है, तो चार से छः महीने डिलीवरी के बाद आपको ये Hair Fall शुरू हो जाता है।
हम्म।
खूब सारी डाइटिंग, दस किलो उतारे दो महीने में, <laughs> खूब सारा वेट गेन, तो बॉडी को शॉक लगा। इवन डिजीजेज लाइक डेंगी, टाइफॉइड, जब ये सारी चीज़ें हो जाती है तो आपकी बॉडी, या फिर एक्सट्रीम स्ट्रेस, आपकी लाइफ में डिप्रेशन है या कोई close you know family member की डेथ हुई है, तो आपको एक, मैं वो रोज़मर्रा वाला स्ट्रेस की बात नहीं करूँ, बट एक एक्सट्रीम तीन छः महीने आपकी लाइफ में स्ट्रेस हुआ है तो बाल एक तरह से हड़ताल पे चले जाते हैं कि इस बॉडी पे नहीं रहना है, चलो निकलो, और झड़ने शुरू हो जाते हैं, उसे कहते हैं टेलोजन एफ्लूवियम। तो ये सारे you know causes है बालों के। और आपको कॉज सुन के ये समझ आया होगा कि बाल एक कॉस और Hair Fall एक कॉस्मेटिक प्रॉब्लम नहीं है, ये एक इंटरनल हेल्थ प्रॉब्लम है एक, और इसको उस लेंस से देखना चाहिए जिस तरह से आप शायद डायबिटीज को देखते हैं। और अगर ये बात लोग समझ जाए ना तो काफ़ी चीज़ें क्लियर होने लग जाएंगे।
और जैसे अभी हम लोग पैटर्न बॉल्डनेस की बात कर रहे थे, तो मैंने अक्सर ये देखा है पुरुषों में बाल यहाँ से साइड से कम होते हैं, और मेरे जितने भी मेल दोस्त हैं या मेरी लाइफ में फैमिली में जो भी मेल्स हैं वो हमेशा ये कहते हैं कि देखो हमारे बाल यहाँ से जा रहे हैं, हम गंजे हो रहे हैं, हम गंजे हो रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि जितने भी पुरुष हैं सबके बाल यहीं से कम होना स्टार्ट होते हैं, और महिलाओं में मेजरली मैंने यहाँ पे देखा है। क्या वाकई कुछ ऐसा है, ऐसा होता है?
हाँ जी, हाँ जी। So male pattern hair loss में सेवन स्टेजेस होती है, डॉक्टर नॉवर्ड्स की स्केल होती है जिससे आपको पता चलेगा आप किस स्टेज पे हो। ये जो हेयर लॉस है ये शुरू होता है या तो यहाँ से, या तो ये जो सेंटर एरिया होता है इसे कहते हैं क्राउन, वो जो वहाँ पे एक जो सर्कल होता है वो बड़ा होना शुरू होता है। दोनों भी हो सकता है या कोई एक भी हो सकता है। और जैसे जैसे स्टेज बढ़ती जाती है दोनों आखिर में मिल जाते हैं। तो ये पूरी चीज़ जब, जब आपने किसी गंजे को देखा होगा जहाँ सिर्फ साइड में बाल रह गए, पूरा सर खाली हो गया, वो स्टेज सेवन हो जाती है।
okay.
तो ये मेल में होता है। फीमेल में जो है तरीका पता लगाने का ये है, आप सेंटर पार्टीशन कीजिए, आपकी मांग निकालिए और आपकी मांग कितनी पतली या मोटी है उससे आपको पता चलेगा कि आप किस stage of female pattern hair loss हो। तो अगर आपके सर में बाल बहुत कम हैं और आपको फीमेल पैटर्न हेयर लॉस है तो वो मांग चौड़ी होती जाएगी।
हम्म, ये चीज़ तो मैंने भी देखी है <laughs> अपनी फ़ोटोज़ में, मुझे पता चलता है। बट अब जैसे हम इन पैचेस की बात कर रहे हैं जहाँ से बाल चले गए या पतले हो गए बहुत ज़्यादा, अब क्या पॉसिबल है उसी एरिया में दोबारा बालों का उगना? क्या ऐसा हो सकता है? क्या ये साइंटिफिकली पॉसिबल है?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है। और मैं ये you know ज़रूर बताना चाहती हूँ क्योंकि लोग समझते हैं कि ये जेनेटिक है, दादा को भी था तो अब इसका कुछ नहीं किया जा सकता। और दूसरी प्रॉब्लम, लोगों की भी गलती नहीं है, इतना कुछ आपने शुरुआत में कहा राइट, सब ट्राई करते और नहीं उगते तो विश्वास करना मुश्किल हो जाता है कि रिवर्स हो सकता है। तो मैं समझाती हूँ कि ये पैटर्न हेयर लॉस होता क्यों है।
बॉडी में एक हार्मोन होता है डीएचटी, जो अच्छा हार्मोन है, सबकी बॉडी में होता है और इसके मतलब ये ज़रूरी हार्मोन है। बट जब आपको जेनेटिक हेयर लॉस हो और जब डीएचटी भी होता है बॉडी में, तो वो बाल के ऊपर जाके डीएचटी अटैक करता है। और हमारा जो हेयर है वो एक साइकिल में चलता है। नेचुरली हर हेयर को टूटना होता है, गिरना होता है और उस जगह पे एक नया बाल आना होता है। तो ये एक साइकिल है जो हम सबकी लाइफ में चलता है और ये बिल्कुल नेचुरल चीज़ है। लेकिन जब डीएचटी बालों को अटैक करता है तो वो क्या होता है कि हर साइकिल में बाल की जो चौड़ाई है वो कम होने लग जाती है, पतले होने लगते हैं।
पतले होने लगते हैं बाल।
इसलिए पहला साइन कि आपको मेल पैटर्न हेयर लॉस है कि आप यहाँ से एक पुल टेस्ट होता है, यहाँ से बाल निकालिए, पीछे से बाल निकालिए, और अगर उनकी थिकनेस में एक मोटा धागा की तरह होगा और एक पतले धागे की तरह होगा, वो फर्क आपको दिख रहा है तो आपकी मेल पैटर्न हेयर लॉस शुरू हो चुकी है। फिर क्या होगा, वो पतला होके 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 कुछ राउंड्स के बाद बाल आना ही बंद हो जाएगा। और बिल्कुल जैसे आप बोलते हैं ना कि जड़ है पर पेड़ सूख के मर गया है, ऊपर से प्लांट नहीं दिख रहा है, उस तरह वो शुरू हो जाएगा और तब गंजापन दिखना शुरू हो जाता है। नाउ कुछ साल तक ये जड़ अंदर रहते हैं, तो अगर इसे ट्रीटमेंट दिया जाए, पोषण दिया जाए, नरिशमेंट दिया जाए, डीएचटी के अगेंस्ट हेयर को इतनी नरिशमेंट दिया जाए कि वो डीएचटी जो है बालों को पतला कर रहा था उसको हम फिर से मोटा करें ट्रीटमेंट से, तो यहाँ फिर से रीग्रोथ हो जाएगी। लेकिन अगर आप कुछ सालों तक कुछ ना करें तो ये, इसे कहते हैं सील्ड फॉलिकल, वो फॉलिकल सील हो जाता है, इनएक्टिव और डेड हो जाता है। डेड फॉलिकल में आप कितना भी ट्रीटमेंट करिए, कितना भी कुछ भी करिए, वो रीग्रोथ नहीं होती। तो अब आपका I am sure next question होगा, कैसे पता चले कि हमारा गंजापन सील्ड है या नहीं है। इसका एक बहुत आसान तरीका है। जो seven stages of hair loss है उसमें अगर आप स्टेज वन से फाइव के बीच में हैं तो मोस्ट लाइकली आपके पास एक्टिव फॉलिकल्स है।
और कैसे पता चलेगा कि हम वन और फाइव के बीच की स्टेज में?
बिल्कुल आप फोटो देख लीजिए, आप गूगल करिए डॉक्टर नॉवर्ड स्केल, आप जब अपना अपनी फ़ोटो को उस फोटो से कंपेयर करेंगे कि आपका किस लेवल तक का Hair Fall है, तो आपको समझ आ जाएगा वन और फाइव के बीच में या सिक्स सेवन पे है। तो वन और फाइव के बीच में है तो आपका पक्का हेयर में फॉलिकल्स है। कितने हैं, पूरी रिकवरी हो पाएगी थर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट डिपेंड करेगा, बट है, ज़रूर ट्रीटमेंट लीजिए। लेकिन अगर आप स्टेज सिक्स एंड सेवन हैं तो आपके मोस्ट लाइकली हेयर लॉस के जो फॉलिकल्स है वो सील हो चुके हैं। दूसरा तरीका देखने का ये है एज। अगर स्पेशली मेन की मैं बात करूं, 45 से यंगर मेन हैं तो उनकी बॉडी में बहुत रीजनरेटिव कैपेसिटी होती है, रीग्रोथ पॉसिबल होता है। और जनरली आप देखेंगे जो स्टेज सिक्स सेवन है आइडियली शुड बी 45 प्लस। तो जो 45 प्लस है, तो जब हमारे पास कोई यंग बंदा आता है, कहता है हमें, मुझे भी हेयर लॉस है और मेरे फादर को भी है, हम कहते हैं आपको हम रीग्रो कर देंगे, सॉरी हम आपके फादर का नहीं कर पाएंगे, क्योंकि फॉलिकल सील हो गए हैं।
एज हो गई है,
तो अब काफ़ी लेट हो चुका है, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जितना जल्दी ट्रीटमेंट शुरू करें, क्योंकि आपको जितने एक्टिव फॉलिकल्स है आपको उन पे काम शुरू करना है, तो उसमें वो टाइमिंग बहुत ज़रूरी हो जाता है।
हम्म। जैसे अभी सलोनी आपने कहा कि हर बाल जो हमारे इस टाइम सर में मौजूद है वो गिरेगा और उसके बदले एक नया बाल निकलेगा, यानी बाल झड़ते हैं, नेचुरल है। तो कुछ ऐसा कोई नंबर है क्या कि दिन में कितने बाल झड़े तो ये नॉर्मल है?
श्योर। सो जो हेयर साइकिल है उसकी जो लास्ट स्टेप होती है साइकिल को, उसको बोलते हैं टेलोजन। टेलोजन मतलब बाल जड़ से टूट, टूट चुका है पर कहीं बीच में बस लटक रहा है। ये बाल अगले एक महीने में कहीं ना कहीं से झड़ेगा, या तो आपने खूब जम के चंपी की, या आपने कंघी मारी, या आपने बाल धोए, वो झड़ेगा। तो at any point in time some percentage of hair telogen में रहते हैं। तो उस हिसाब से अगर कैलकुलेट किया जाए कि अगर एक अप्रॉक्सीमेटली कितने बाल है सर पे, तो कम से कम 150 से 200 बाल दिन के झड़ने चाहिए, और वो बिल्कुल नेचुरल है। तो जब लोग सोचते हैं मेरा you know hair fall हो गया और उसमें 10 हाथ में बाल आ रहे हैं, उसे वो Hair Fall नहीं है, वो नेचुरल हेयर साइकिल है।
अच्छा,
अच्छी बात है बाल झड़ रहे हैं, नए हेल्दियर हेयर वापस आएंगे, लेकिन जब ये बहुत सारा हो जाता है तो there is a problem.
Thank you Saloni, आपने ये बताया। I am sure बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ऐसे राहत की सांस ली होगी कि चलो कुछ ऐसी गड़बड़ नहीं हो रही हमारे साथ।
स्पेशली लड़कियां, क्योंकि हमारे लंबे बाल होते हैं, जब 10 भी गिरे तो हमें ऐसे लगता है ये तो बहुत सारे बाल गिरे हैं।
हाँ जी, कि अब तो कुछ बचेगा ही नहीं। अब एक चीज़ और है, देखिए जब हम किसी ऐसी नई जगह शिफ्ट करते हैं, जैसे अगर मैं दिल्ली एनसीआर की बात करूं तो लगभग हर इंसान ये कहता है कि यहाँ का पानी बहुत ज़्यादा ख़राब है और जब से हम इस शहर में रहने आए हैं हमारे बाल जो हैं वो ख़राब हो गए हैं, बाल झड़ रहे हैं, हेयर लॉस हो रहा है। अब दिक्कत ये है कि अब आप शहर छोड़ के जा भी नहीं सकते। तो पहली चीज़ तो क्या वाकई पानी से असर पड़ता है बालों पर, क्या हेयर लॉस होता है? और दूसरा, अगर हो रहा है तो फिर क्या किया जाए?
बहुत अच्छी चीज़ बोली। अ, इतने सारे लोग, अ, you know customers Traya में आते हैं और कहते हैं मैं एक एनसीआर और एक बैंगलोर, दो सिटी हम बहुत सुनते हैं कि हमारा तो पानी की वजह से हो रहा है। अम, देखिए रिसर्च में, साइंस में कोई ऐसा अभी तक fine you know crucial research paper नहीं है जो बताए कि पानी की क्वालिटी से हेयर लॉस हो।
और ये बहुत सरप्राइजिंग पॉइंट है, पर ऐसा कोई आज तक पेपर नहीं है जो इस चीज़ को प्रूव कर पाया है।
खारा पानी भी नहीं है।
खारा पानी भी नहीं। लेकिन कुछ डॉक्टर्स क्या सोचते हैं कि खारे पानी से पहली चीज़ ये तो फॉर श्योर होती है कि वो बालों की क्वालिटी को अफेक्ट करता है। तो जब खारा पानी बालों के ऊपर लगता है तो बाल हार्श, ब्रिटल, फिर बालों के ऊपर हमारा एक लेयर होता है जो बाल को प्रोटेक्ट करता है, उस शाफ्ट को ब्रेक करके अंदर घुसता है, तो बालों की क्वालिटी खराब होती है और बाल बीच बीच में से टूटने शुरू हो जाते हैं। ये बहुत ज़रूरी है समझना कि बाल बीच बीच में से टूटना Hair Fall नहीं है, वो हेयर ब्रेकेज है। ठीक है, अगर आपकी प्रॉब्लम है कि आप, ये लड़कियों की प्रॉब्लम है कि आपके लंबे बाल और बीच बीच में से बाल टूट रहे, तो आप पानी हो सकता है उसका रीज़न, क्योंकि आपकी बालों की क्वालिटी ड्राई हो रही है और बाल टूट रहे हैं। ये भी कुछ डॉक्टर्स का कहना है कि जब बहुत लंबे समय तक खारा पानी यूज़ करो तो कभी-कभी स्कैल्प के ऊपर डिपॉजिट्स जमा हो जाते हैं, जिससे डैंड्रफ और स्कैल्प हेल्थ खराब हो जाती है। अब जब मैंने आपको बताया कि बालों के Hair Fall के बहुत सारे रूट कॉजेज हैं, एक रूट कॉज ये भी है जो है डैंड्रफ या स्कैल्प इशू, और वो भी हेयर लॉस की रफ्तार बढ़ाता है। तो अगर आपको खारे पानी की वजह से, लंबे यूज़ करने की वजह से आपकी स्कैल्प हेल्थ खराब है, आपको कुछ इन्फ्लेमेशन या डैंड्रफ हो रही है, रेडनेस दिख रही है, तो शायद आपका हेयर लॉस रफ्तार में शुरू हो जाएगा क्योंकि आपकी स्कैल्प हेल्थ की प्रॉब्लम है। इससे पानी बदलना ज़रूरी नहीं है, आप स्कैल्प को ट्रीट कीजिए और वो ठीक हो जाएगा।
तो वाटर सॉफ्टनर वगैरह आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ध्यान अपने सर पे देना है।
हाँ, लेकिन आ, कोई हार्म भी नहीं है वाटर सॉफ्टनर, क्योंकि आपके बाल सॉफ्ट होंगे, तो लड़कियों के लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कि क्वालिटी भी अच्छी चाहिए, सिर्फ बाल ज़रूरी नहीं है, अच्छे बाल ज़रूरी है। बट स्पेशली मेन के केस में अगर मैं बोलूँ, जो बॉल्डिंग है जो सारे मेन फेस कर रहे हैं, पानी से कोई you know डरने की बात नहीं है। ये समझना ज़रूरी है कि हेयर लॉस तो इंटरनल है। आप बाहर जाके एक पैकेट सिगरेट पी रहे हो और ब्लेम पानी को कर रहे हो, उसका कोई दोष नहीं, सारा दोष इधर है। तो वो अगर बात समझ जाए ना कि ये एक इंटरनल चीज़ है, आपकी न्यूट्रिशन, गट, डाइट, ये सारा ज़्यादा you know ये ठीक करेंगे तो पानी की कोई you know you can live with that water.
हम्म, तो हम लोग बहुत सारे मिथक मिथ सुनते हैं जब हेयर लॉस की बात आती है, जैसे कि अगर ठंड में आप टोपी पहन के रखते हैं तो आपका Hair Fall होने लगता है। तो ऐसे ही कुछ आम मिथकों के बारे में बताइए सलोनी, जो जनरली लोग इन पे बिलीव करते हैं पर ये सही नहीं है।
बहुत सारे हैं। हेयर लॉस ऐसी चीज़ है जिसमें मिथ ही मिथ है। आ, <laughs> तो पहली चीज़ तो I think मैं ये बोलना चाहूँगी जो मेरा फेवरेट मिथ है आ, और मतलब मैं मतलब ये पूरी दुनिया जो एंटी Hair Fall Shampoo बेच रही है, आ, मेरे हिसाब से एंटी Hair Fall Shampoo एक मिथ है।
अच्छा।
आ, क्योंकि एक Shampoo कभी भी बाल नहीं उगा सकता। Shampoo ब्रेक हेयर ब्रेकेज कम कर सकता है, इसलिए उसको वो नाम दे देते हैं एंटी Hair Fall.
हम्म।
पर वो Hair Fall यानी कि बाल झड़ना और हेयर लॉस यानी कि गंजापन पे कोई असर नहीं कर सकता। तो ये
मतलब कोई भी Shampoo आपके बाल झड़ने से नहीं रोक सकता है।
दुनिया का कोई भी Shampoo आप ले लीजिए, उसका एक ही काम है, आपके बाल और स्कैल्प को क्लीन रखना। और बाकी तो उसमें जो आप देखिए कॉम्पोजिशन देखिए, कोई भी Shampoo को 80% क्लेंजिंग एजेंट होगा, सर्फेक्टेंट होगा, तो बाकी चीज़ें बस एडेड होती है। मतलब कहीं किसी में भृंगराज होता है, किसी में आंवला होता है, बट uh, उससे कभी बाल उगेंगे नहीं। भृंगराज बहुत अच्छी चीज़ है Ayurveda, मतलब मैं तो Ayurveda के बारे में बहुत uh, बोलना चाहूँगी आगे, बट बट <laughs> वो Shampoo में जब दो मिनट पानी के साथ आपके स्कैल्प पे रहेगी, उससे कोई बाल नहीं होगा।
बिल्कुल उस पे आएंगे हम।
तो पहला मिथ है anti Hair Fall Shampoo, onion shampoo, all of those products. Second myth है um, कि मैं बार बार शेव करूँगा तो मेरी ग्रोथ बढ़ेगी। ऐसा नहीं होता।
अच्छा, मतलब बाल मुंडवाने से फर्क नहीं पड़ता।
हाँ, ऐसा नहीं होता। तीसरा, मास्टरबेशन से हेयर लॉस होता है, ऐसा नहीं होता।
हाँ।
अगर आपको किसी ने ये कहा है उन्हें प्रॉब्लम होगी मास्टरबेशन से, कोई कनेक्शन नहीं है मास्टरबेशन और हेयर लॉस का। um, ऐसे खूब सारे मिथ है। आप बताइए, आपने कुछ सुना है?
मैंने तो एक्चुअली सबसे, इनफैक्ट मेरी मम्मी भी ये कहती हैं कि अगर तुम्हारे बाल झड़ रहे हैं ना तो तेल लगाओ, अच्छे से चंपी करो, बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। पर यही जब मैं डॉक्टर से पूछती हूँ तो ये कहते हैं कि नहीं, चंपी करने से बहुत कॉमन मिसकंसेप्शन है, पर आपका जो Hair Fall है, जो हेयर लॉस है, वो रुकता नहीं है। आप बताइए, क्या ये भी एक मिथक है?
सी, um, बहुत अच्छी चीज़ बोली। Ayurveda में चंपी को uh, काफ़ी अच्छा you know mention किया गया है कि चंपी is very good for hair, specially जिन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो। तो जिन्हें Hair Fall हेयर लॉस नहीं है, चंपी कीजिए, मसाज कीजिए। मसाज से ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होती है। जैसे ही ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होती है तो वो आपके बालों में ज़्यादा ब्लड फ्लो होगा, ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स आएंगे, तो वो शायद Hair Fall में आपकी मदद करे, आपके बालों तक नरिशमेंट लाए। लेकिन अगर आपको हेयर लॉस हो रहा है या आपको टेलोजन एफ्लूवियम Hair Fall हो रहा है या मेल पैटर्न हेयर लॉस हो रहा है, एक तेल लगा लेने से वो नहीं सॉल्व हो सकता, क्योंकि अगेन आप उसकी जड़ समझिए। अगर मैं आपको बताऊं, फीमेल्स में गुड 35% ऑफ विमेन जो Traya के पास आती हैं उन्हें कोई ना कोई न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी होती है। मोस्ट कॉमन एनीमिया, जिसे कहते हैं हेमोग्लोबिन की कमी। अब समझिए मैं लड़की हूँ, मेरे में हेमोग्लोबिन कम है और मेरे बाल झड़ रहे हैं हेमोग्लोबिन की कमी से। मैं कितना भी तेल लगा लूँ, कितने भी Shampoo लगा लूँ, जब तक मैं मेरे खून में हेमोग्लोबिन का लेवल ठीक नहीं करूँगी वो बाल झड़ना ठीक नहीं होगा। तो अगर आप जड़ों को समझिए कि क्यों Hair Fall हो रहा है, तब आपको समझ आएगा कि चंपी एक एडिशनल चीज़ है। हम Traya में भी तेल देते हैं, कहते हैं चंपी करो, पर चंपी से रीग्रोथ नहीं हो सकता। तो अगर आप सिर्फ हेयर केयर के बारे में बात करें तो चंपी अच्छी चीज़ है, पर अगर आपको कोई कंडीशन है जैसे हेयर लॉस या Hair Fall, तो इट्स नॉट इनफ.
आपने अभी डेफिशिएंसीज के बारे में बताया, यानी पोषण की कमी है अगर शरीर में तो भी आपका हेयर लॉस होता है। तो क्या आप कुछ ऐसे विटामिन्स बता सकते हो कि कोई विटामिन या कैल्शियम या फाइबर किन किन चीज़ों की कमी से ऐसा होता है?
हेयर लॉस ऐसी चीज़ है, आप बहुत सरप्राइज्ड होंगे कि टोटल एक लंबी लिस्ट बनती है। आई थिंक अराउंड 31 या मैंने एक बार काउंट किया था 32 मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है जो Hair Fall, अगर उनकी कमी हो जाए तो Hair Fall होगा। सबसे फेमस जो लोगों ने सुना है बायोटिन है, और, अ, बायोटिन की कमी हो तो Hair Fall होगा। पर बायोटिन से ज़्यादा हम कॉमन देखते हैं India में स्पेशली एनीमिया, हेमोग्लोबिन की कमी। बट ऐसे बहुत सारे सेलेनियम, बहुत सारी चीज़ें। सो सबसे जो हम ये करते हैं कि हम एक मल्टीविटामिन बनाते हैं इन सारी चीज़ों का, अम, ताकि अगर इनमें से कोई भी डेफिशिएंसी हो तो वो रिजॉल्व हो जाए।
ओके। अ, एक चीज़ और है, अ, ऐसा कहा जाता है कि गीले बालों पर कंघी नहीं करनी चाहिए, बाल ज़्यादा टूटते हैं और ज़्यादातर लोग गीले बालों पर ही कंघी करते हैं, तो ऐसा होता है?
बिल्कुल सही चीज़ है। जब बाल गीले होते हैं तो पानी से क्या होता है, बालों की इलास्टिसिटी बढ़ जाती है, मतलब वो ज़्यादा स्ट्रेच हो पाता है। तो जब बालों की इलास्टिसिटी बढ़ जाती है और आप जोर जोर से कंघी कर रहे हो और you know tangle को निकाल रहे हैं तो वो स्नैप कर जाता है। तो Hair Fall नहीं होता, हेयर ब्रेकेज होता है।
ओके, टूटते हैं बाल।
गीले बाल कंघी करने से Hair Fall का कोई कनेक्शन नहीं है। Hair Fall तो अंदरूनी है, हेयर ब्रेकेज होंगे तो बीच बीच से बाल टूटेंगे, ये लड़कियों की प्रॉब्लम है। आ, जब बाल सूखे होते हैं, गीले नहीं होते, तो वो इलास्टिसिटी चली जाती है, वो ज़्यादा उनकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, क्योंकि बाल है जो वो एक प्रोटीन स्ट्रक्चर है, तो जब पानी लगता है वो प्रोटीन स्ट्रक्चर वीकन होकर इलास्टिसिटी बढ़ती है। तो जब सूखे होते हैं तो वो स्ट्रांग हो जाते हैं, तो फिर बीच बीच से टूटना बंद हो जाता है।
ओके, और बहुत लोग ऐसा करते हैं बाल सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का इस्तेमाल करते हैं और लगभग रोज़ करते हैं, तो क्या उससे भी हेयर लॉस होता है? नहीं करना चाहिए?
अगेन हेयर ड्रायर से हेयर लॉस, Hair Fall नहीं हो सकता। hair quality ख़राब हो सकती है, हेयर टेक्सचर ख़राब हो सकता है, और अगर बालों का टेक्सचर ख़राब होगा तो वो वीक होंगे और वो ब्रेक हो सकते हैं। तो I think यही बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि लोग समझते हैं कि ये जो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ब्रेकेज क्या है, Hair Fall क्या है और हेयर लॉस क्या है, तीनों अलग अलग चीज़ें हैं। है ब्रेकेज है बीच से बाल टूटना, इसके लिए लोग Shampoo कंडीशनर सब सेल करते हैं, पर लिखते उस पर Hair Fall है, ठीक है, तो वो एक वहाँ पे वो गैप है। Hair Fall है बालों का झड़ना, it can be telogen effluvium जो उसके टाइप्स है, और हेयर लॉस है कि जब आपका बाल साइकिल के बाद आना बंद हो जाता है, आपकी साइकिल डिसरप्ट हो गई है, तो उससे गंजापन होना शुरू हो।
नए बाल नहीं आ रहे अब। ओके। अच्छा, अगर हम रोज़ Shampoo करें तो क्या हेयर लॉस होता है ज़्यादा, और अगर नहीं होता है तो आपको हफ्ते में कितने दिन आपको करना चाहिए Shampoo और कैसे करना चाहिए, सही तरीका क्या है?
ठीक है, तो इसमें दो प्रश्न प्रश्न दिख रहे हैं मुझे। हाँ। एक, Shampoo का हेयर लॉस से कोई कनेक्शन है या नहीं, हाँ। और दूसरा किस तरह Shampoo किया जाए। तो पहले पे आती हूँ मैं। Shampoo कोई ऐसी साइंटिफिक पेपर नहीं है जो कहे कि कोई भी दुनिया का इंग्रेडिएंट जो Shampoo में पाया जाता है उससे हेयर लॉस हो सकता है। Shampoo का हेयर लॉस से कोई कनेक्शन नहीं है। तो अगर आपको लग रहा है चलो ये ब्रांड काम नहीं कर रही, अब मैं Shampoo बदलूं मेरा हेयर लॉस ठीक हो जाएगा, नहीं होगा। ना Shampoo की वजह से हेयर लॉस होता है, ना Shampoo हेयर लॉस से आपको बचा सकता है। ठीक है, तो ये तो क्लियर हो गया कि हेयर लॉस नहीं हो सकता। अब आते हैं कि कितनी बार Shampoo करना चाहिए। सी, Shampoo का पर्पस यही है कि आपके बालों और स्कैल्प को क्लीन रखें। अब किसी के बाल और या रादर स्कैल्प ऑयली टाइप होती है, मतलब आप बाल धोते हैं और शायद अगले दिन ही वो चिपचिपे ऐसे लगने लगता है कि आपने तेल लगाया हो, क्योंकि आपकी स्कैल्प ऐसी है या आपको बहुत स्वेटिंग हो रही है या आपकी बहुत ऑयली ऑयल प्रोडक्शन हो रहा है ग्लैंड्स में, तो आपको Shampoo ज़्यादा फ्रीक्वेंटली करना चाहिए। आप तीन से चार बार हफ्ते में Shampoo कीजिए, क्योंकि अगर आप Shampoo नहीं करोगे तो humid climate mixed with sweating mixed with oily scalp से डैंड्रफ हो जाती है, और डैंड्रफ से हमें दूर रहना है क्योंकि डैंड्रफ से हो जाता है हेयर लॉस।
ओके।
ठीक है, तो डैंड्रफ अवॉइड करने के लिए आप Shampoo थोड़ा फ्रीक्वेंसी बढ़ाइए और आपके बाल क्लीन हो जाएंगे। उसके ऑपोजिट साइड में अगर आप सोचें, कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी बिल्कुल ड्राई स्कैल्प होती है, उनके अगर और भी पता लगाना है कि आपकी स्कैल्प ऑयली है ड्राई है, आप Shampoo कीजिए, कोई तेल वगैरह ना लगाइए और देखिए नेचुरली बाल चिपचिपे होने में कितने दिन लगते हैं। अगर आपको एक से दो दिन लग रहे हैं, आपकी बिल्कुल ऑयली है। अगर आपके चार पाँच दिन तक बिना बाल धोए बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे धुले हुए बाल है, तो आपकी स्कैल्प ड्राई साइड पे, ऑयली साइड पे नहीं है। तो ड्राई साइड के लिए ज़रूरी है कि Shampoo कम करें, एक या दो बार मैक्स हफ्ते में, क्योंकि अगर ड्राई स्कैल्प पे Shampoo खूब लगाएंगे तो Shampoo जब आप करते हैं तो वो सारा मॉइस्चर खींच लेता है, जो नेचुरल मॉइस्चर होता है स्कैल्प से, वो और ड्राइनेस बढ़ाएगा, उससे ड्राइनेस रिलेटेड स्कैल्प इश्यूज हो जाएंगे।
हफ्ते में।
तो आपको पता लगाना है खुद के लिए क्या सूट कर रहा है। आ, तो मैं कहूँगी मिनिमम एक या दो बार और मैक्सिमम तीन से चार बार would be the range.
बहुत लोग ऐसे भी हैं जो रोज़ Shampoo करते हैं, तो पहली चीज़ तो ये क्या रोज़ Shampoo आपको नहीं करना चाहिए, और दूसरा अगर आप रोज़ कर रहे हैं क्या उससे हो सकता है हेयर लॉस? नहीं।
नहीं, आप रोज करिए, हर दो घंटे में करिए। Shampoo का हेयर लॉस तो कोई कनेक्शन ही नहीं है।
ओके,
मैं मैं दोबारा रिपीट करना चाहती हूँ कि हेयर लॉस होता है आपके अंदर के गट, आपके गट में अब्जॉर्प्शन नहीं हो रही है, thyroid, hormonal imbalance, anaemia, sleep. See, आप ये समझिए कि स्लीप से कैसे हेयर लॉस होता है। जब आप ठीक से नहीं सोते तो आपके बॉडी में एक तरह के हार्मोन्स जनरेट होते हैं। जिस दिन आप ठीक से सोएंगे और नहीं सोएंगे, आपकी बॉडी बॉडी की हार्मोनल कॉम्पोजिशन अलग होती है। तो ये जो हार्मोन्स है, या फिर अगर आप स्ट्रेस ले लीजिए, अगर आपकी लाइफ में स्ट्रेस चल रहा है, स्ट्रेस रिलेटेड हार्मोन्स बनते हैं, जब ये हार्मोन्स आपकी बॉडी में बढ़ते हैं, स्ट्रेस तो अलग अलग जगह पे हेयर लॉस क्रिएट करता है।
कॉर्टिसोल बढ़ जाता है,
पहले तो डायरेक्टली हार्मोनल लेवल पे जब हार्मोनल इम्बैलेंस होता है तो जाके फॉलिकल पे अटैक होता है और हेयर लॉस बढ़ता है। सेकंड, अगर आपको स्ट्रेस होगा तो आपकी गट हेल्थ खराब होगी, पेट खराब होगा।
यानी पेट ख़राब हो जाएगा आपका।
मतलब पेट, आपको शायद पता ना चले आपका पेट खराब है, पर जो पेट के अंदर एक माइक्रोबायोम होता है, अगर यहाँ स्ट्रेस है वो डायरेक्ट सिग्नल देता है पेट में कि माइक्रोबायोम जो अच्छा गुड बैक्टीरिया है उसको डिप्लीट करता है, कम करता है। वो कम होगा तो अब्जॉर्प्शन कम होगा। तो आप अच्छा अच्छा खा रहे हैं, फल फूल खा फल खा रहे हैं, स्पिनच पालक सूप पी रहे हैं, लेकिन वो अब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा है। जब अब्जॉर्ब नहीं होगा तो कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं जा रहे हैं आपकी बॉडी को, और सबसे पहले यहाँ पता चलता है। इनफैक्ट Ayurveda में ये चीज़ लिखी गई है स्क्रिप्चर में कि हेयर लॉस एक बीमारी नहीं है, हेयर लॉस एक साइन है या एक तरीका है बॉडी को आपको बताने का कि अंदर कुछ गड़बड़ है। वो एक कम्युनिकेशन है कि भाई संभाल लो, ठीक करो लाइफ को, अच्छा खाना शुरू करो। तो अगर आप मुझे पूछे डाइट वर्सेस Shampoo, हर जगह हर ब्रांड बस Shampoo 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 के बारे बातें कर रही है, कोई ये तो बोल ही नहीं रहा कि खाना क्या है, जबकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है और ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है कॉज में भी और ट्रीट करने में भी। अगर आप डाइट में थोड़े से चेंजेस कर लो, आप बहुत कुछ ठीक कर सकते हो अपने।
ये आपने सही बोला, क्योंकि लोगों को खाने पे मतलब इसके बारे में इतना ज़्यादा नहीं सोचते हैं, वो सोचते हैं कि ऊपर से कोई प्रोडक्ट लगा लें, चाहे वो Shampoo हो, सीरम हो या कुछ भी हो, उससे हमारा Hair Fall जो है वो रुक जाएगा, पर जनरली नहीं होता ऐसा।
इवन आप होम रेमेडी सोचिए, लोग अंडा लगा रहे बालों पे, खा लो।
<laughs>
अनियन जूस बना रहे लगा रहे बालों पे, खा लो।
हाँ, सही बात है।
तो वो एक you know इसलिए ये स्पेस बहुत ही, जब आपने मुझे मिथ पूछा मैंने कहा इस कोई मतलब सीमा नहीं है कि इस जगह में कितनी मिथ्स है इस स्पेस में।
अच्छा, अगले सवाल पर आने से पहले मैं आपसे एक चीज़ और जानना चाहूँगी, कितनी बार Shampoo करना है हफ्ते में? हमने इस पे बात कर ली है। क्या कोई एक सही तरीका भी होता है? क्योंकि कुछ लोग हैं जो बहुत देर तक करते रहते हैं चंपी Shampoo से, कोई लोग जल्दी जल्दी करके धो देते हैं, तो सही तरीका क्या होता है?
सबसे अच्छा तरीका होगा कि आप कोई कंटेनर में पानी और Shampoo को मिक्स कीजिए और फिर लगाइए। द रीज़न is shampoo में जो मैंने बोला ना, Shampoo लगाता है और बालों यहाँ का मॉइस्चर स्कैल्प का ले लेता है, क्योंकि वो काफ़ी स्ट्रांग होता है, एक सर्फेक्टेंट होता है। तो आप ये समझिए कि Shampoo और आपके बर्तन धोने का साबुन और आपके नहाने का साबुन में कोई फ़र्क नहीं है, सब में सर्फेक्टेंट है, बस उसकी क्वालिटी अलग है। तो अगर आपके Shampoo में बहुत स्ट्रॉन्ग क्लेंजिंग एजेंट है तो और आपके बाल और आपके स्कैल्प को ड्राई करेगा। तो जब आप उसको पानी से मिक्स करके डाइल्यूट कर लेंगे और फिर लगाएंगे तो वो उसकी जो उसकी स्ट्रेंथ है वो कम हो जाएगी और आपको वो माइल्ड Shampoo बन जाएगा। तो वो एक चीज़ है जो हम सजेस्ट करते हैं लोगों को यूज़ करने के लिए। दूसरी एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, Traya में हम एंटी डैंड्रफ Shampoo देते हैं जिन्हें डैंड्रफ होता है। तो एंटी डैंड्रफ Shampoo जो होता है वो स्कैल्प के लिए बना होता है और बाकी जो शैम्पूज होते हैं वो बालों के लिए बने होते हैं। तो हम हमारे कस्टमर्स को ये गाइड करते हैं कि एंटी डैंड्रफ Shampoo को पहले लगाइए स्कैल्प पे, उसे बालों पे मत लगाइए, यहाँ लगाइए, दो मिनट रखिए, ताकि जो उस एंटी डैंड्रफ Shampoo में जो मॉलिक्यूल्स है डैंड्रफ से फाइट करने के, उनको दो मिनट लगे, स्कैल्प में उनका कांटेक्ट बना रहे, फिर आप अपने बाल धो दीजिए। फिर सेकेंड राउंड में आप नॉर्मल हेयर Shampoo लीजिए, कोई भी सादा, और उसे आप फिर पूरे बाल में लगाइए। तो जब आप ये दो राउंड करते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि एंटी डैंड्रफ Shampoo जब बालों में लग जाता है तो वो बालों को ड्राई कर देता है, क्योंकि वो ऐसा कोई Shampoo नहीं बन सकता जो एंटी डैंड्रफ भी खूब अच्छे से करे और बालों को सॉफ्ट भी रखे।
हम्म।
तो जब हम जनरली ये गाइड करते हैं कि आप टू राउंड्स ऑफ Shampoo कीजिए तो आपको बाल भी सॉफ्ट मिलेंगे और आपकी स्कैल्प भी क्लीन रहेगी।
ये आपने एक्चुअली बहुत बढ़िया बात बोली, क्योंकि ज़्यादातर लोग Shampoo हाथ में लेते हैं और फिर डायरेक्ट सर पे लगा लेते हैं, कोई उसको पानी में डाइल्यूट करके ऐसा कुछ मिक्सचर नहीं लगाता है। तो एक चीज़ तो आपकी ये हो गई। अ, दूसरी चीज़ और है कि Shampoo जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, मतलब कुछ ऐसा कोई साइज़ कुछ है?
कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो लगाना है लगाओ, साफ करना है।
कुछ? हम्म।
आप सोचते हो बर्तन में कम साबुन डालूं ज़्यादा डालूं, जब आपको लगे कि साफ हो गया है, आपने अगर सर पे तेल लगाया हुआ है, खूब चंपी की हुई है, तो आपको ज़्यादा लगेगा, शायद आपको दो राउंड धोने पड़ेंगे क्योंकि तेल निकलना चाहिए, नहीं तो फिर हाई वेस्ट हो गई, इतनी मेहनत से Shampoo किया।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो आप दो राउंड कीजिए, ज़्यादा Shampoo लगाइए। अगर आपके बाल बिल्कुल साफ थे, तेल नहीं था, तो कम Shampoo में भी हो जाएगा। ज़्यादा बालों को Shampoo लगाने से बाल ड्राई हो जाते हैं और इसलिए फीमेल्स को कंडीशनर भी यूज़ करना पड़ता है फिर सॉफ्ट करने के लिए। तो बेटर है कि थोड़ा सा Shampoo लगाइए, स्पेशली जब तेल ना हो, कम से कम लगाइए और पानी से धोइए, वही Shampoo फ्लो होके नीचे बाल क्लीन कर देगा।
ओके।
मतलब I would say कि कम से कम is the best approach.
और अभी हम स्कैल्प की बात कर रहे थे, जैसे कुछ लोगों का स्कैल्प बहुत ऑयली होता है, कुछ लोगों का ड्राई होता है, पर मैंने ऐसे भी देखा है कि कुछ लोग हैं जिनका स्कैल्प तो ऑयली है पर उनको भी डैंड्रफ की प्रॉब्लम है। अदरवाइज हमें ऐसा लगता है कि डैंड्रफ जनरली जिनके रूखे बाल होते हैं या ड्राई स्कैल्प होता है सिर्फ उन्हीं को ही होता है।
नहीं, इनफैक्ट ऑयली स्कैल्प में ज़्यादा डैंड्रफ होता है, क्योंकि जो आपके ग्लैंड्स ज़्यादा ऑयल सिक्रीट करते हैं तो ऑयल और ह्यूमिडिटी एक ऐसा एनवायरनमेंट बना देती है जिसमें फंगल डैंड्रफ, सबसे common type of dandruff is a fungal, तो वो फंगल बन जाता है और इसलिए वो डैंड्रफ हो जाती है।
हम्म, क्यों?
तो आपको दिख वो डैंड्रफ रहा है और कैसे पता चलेगा तरीका कि आपका डैंड्रफ बहुत हैवी या ये फंगल डैंड्रफ है, वो झड़ेगा नहीं, जैसे आ, वो स्टिकी होगा, चिपचिपा होगा, आपको बिल्कुल आपके नाखून से स्क्रेप करना पड़ेगा।
चिप।
तो जब आपका डैंड्रफ इस तरीका का, अगर वो बिल्कुल you know flaky है, वो झड़ रहा है, आप ऐसे ऐसे कर रहे हो और वो झड़ रहा है, तो आपके ड्राई साइड वाली प्रॉब्लम है, आप Shampoo कम कीजिए। पर अगर आपका डैंड्रफ बिल्कुल स्टिकी स्टिकी है, चिपका हुआ है आपकी स्कैल्प से और बिल्कुल जैसे एक परत बन गई है आपकी स्कैल्प पे, तो वो एक बहुत हैवी डैंड्रफ है, आपको एंटी फंगल Shampoo की ज़रूरत है, एंटी डैंड्रफ Shampoo की।
ओके, ये अच्छी बात बताई आपने, ताकि लोग अब नोटिस कर सके कि उनका एग्जैक्टली डैंड्रफ है किस तरह का। और बालों पे तो हम बात करते रहेंगे अभी और, पर थोड़ी बातें आपको लेकर भी कर लेते हैं। मतलब आपने इंजीनियरिंग की, उसके बाद एमबीए किया और उसके बाद अपना Traya स्टार्टअप शुरू करा। और हम थोड़ी रिसर्च कर रहे थे, हमें ये पता चला कि आपके हस्बैंड को भी pre mature hair fall start हुआ था, उसके बाद आपको ये आइडिया आया है Traya स्टार्ट करने का। क्या कहानी क्या है पूरी?
सो, कहानी ये है कि हाँ, मेरे हस्बैंड और अभी जो को-फाउंडर है उन्हें थायराइड की तकलीफ़ हुई, काफ़ी ज़्यादा हेल्थ इश्यूज हुए, हेल्थ काफ़ी ख़राब हो गई थी क्योंकि वो एक और स्टार्टअप कर रहे थे जहाँ कोई सोने का ठिकाना नहीं था, खाना खूब ख़राब था, 25 किलो वज़न बढ़ गए थे, हाइपोथायरॉयड, बिल्कुल जो लास्ट हैवी डोजेज होता है थायराइड की दवाई का वो चल रहा था, खूब ज़ोरों से हेयर लॉस, मतलब बिल्कुल ऐसे चल रहा था कि स्टेज टू से सेवन पे पहुंच जाएंगे तीन सालों में, मतलब वो एकदम हेयर लॉस हो रहा था। और तब हमने सोचा कि अब हेल्थ के बारे फोकस करें और उनके स्टार्टअप ऐसी प्लेस पे आ गया था कि अब वो पहली बार चार सालों में थोड़े फ्री हुए। उनका बैकग्राउंड है वो बायोमेडिकल केमिस्ट्री बैकग्राउंड से आते हैं, तो वो रिसर्च में घुस गए। एक्चुअली वो रिसर्च में घुसे थायराइड की, और थायराइड से वो अपने हेल्थ की सारी चीज़ों पे घुसने लगे और एक के बाद एक के बाद जब वो हेयर लॉस पे पहुँचे हमने एक बहुत अच्छा रिसर्च पेपर पढ़ा जिसमें ये था, और वो हेयर लॉस के बारे नहीं था, ये लिखा हुआ था कि सारी ये जो इंटरनल चीज़ें हैं इनसे हेयर लॉस हो रहा है, इनसे you know how thyroid is connected, gut is connected. जब ये समझा तो उनको बिल्कुल ऐसे लगा कि यार मैं इतने टाइम से मेरे डर्मैट के पास जा रहा हूँ, एक सीरम लगा रहे थे वो, इतने टाइम से मैं सब कुछ ट्राई कर रहा हूँ, तेल ट्राई कर रहा हूँ, Shampoo ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन ये तो यहाँ तो साइंस तो बिल्कुल अलग है, साइंस तो बोल रहा है कि बालों का प्रॉब्लम इधर है। तो हमने लगा कि हमें एलोपैथी के बाहर जाने की ज़रूरत है, तो हम ayurveda डॉक्टर्स को मिलने लगे। खूब सारे I think about बारह डॉक्टर्स को मिले और फिर हमें डॉक्टर शैलेंद्र मिले जो अभी Traya के हेड ayurveda है, उनको उनको हम मिले थायराइड के लिए और उन्होंने हमें समझाया। हमने उन्हें कहा कि हम अभी नहीं लेंगे आयुर्वेदिक दवाइयाँ, हमें विश्वास नहीं है, हमने कभी ayurveda लिया नहीं है। तो उन्होंने कहा अच्छा आपको खाने फूड में विश्वास है, फूड साइंस में? हमने कहा बिल्कुल। उन्होंने कहा Ayurveda में दवाई से ज़्यादा, हर्ब से ज़्यादा खाने पे लिखा हुआ है, खाने के बारे लिखा हुआ है। ये कहा गया है कि अपने खाने से इंसान अपनी बीमारियों तक को ठीक किया जा सकता है। तो हमने कहा ठीक है बताइए क्या खाना है। उन्होंने हमें एकदम क्लियर डाइट दिया कि ये सब्जियां खानी है। कि हमने घर आए, हमने सब किया, चार महीनों में उनका थायराइड लेवल डाउन आने लगे, उनका एंडोक्राइनोलॉजिस्ट भी थोड़ा सरप्राइज था।
वाह।
तो हमने फिर जाके you know हमें रियलाइज़ हुआ कि एक जो क्रॉनिक डिजीज़ होती है, चाहे वो थायराइड हो, गट इश्यूज हो, जो क्रॉनिक जाने की पूरी ज़िंदगी चलती है, लाइफस्टाइल से रिलेटेड होती है, विमेन में पीसीओएस इतना कॉमन है, डायबिटीज़, ये सारों के लिए या तो एलोपैथी है या तो ayurveda है, और दोनों आपस में लड़ रहे हैं। कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ एक टेबल पे एक ayurveda डॉक्टर, एक एलोपैथी डॉक्टर स्पेशलिस्ट और एक न्यूट्रिशनिस्ट बैठे और बोले हम आपकी बॉडी को ठीक करेंगे। तो हमने कहा ये एक गैप है। और हमारे जितने फ्रेंड्स थे, हम उस एज पे थे जब लोगों की शादियां हो रही थी, यार तूने क्या किया, तेरे बाल उग गए। बाय the way मैंने स्टोरी बहुत डिटेल में नहीं बताई, जब उनका चार पाँच महीने ख़त्म हुए उनके बाल रीग्रो हुए। तो जब हम ayurveda डॉक्टर के पास गए, हमने कहा आपने ऐसा क्या किया, हमारे बाल उग गए। वो वो बिल्कुल सरप्राइज नहीं थे, वो बोलते हाँ है, you know hair loss तो आपके अंदर के हेल्थ इश्यूज की वजह से था। अब हमने जब उन्हें ठीक किया, आपके थायराइड, आपके you know digestion, आपका यूरिक एसिड, आपका स्लीप, जब सो ayurveda में एक चीज़ होती है कॉल्ड चैनल्स, स्रोतास बोलते हैं, उनमें जब ब्लॉकेजेस होते हैं तो जो पोषण है वो बालों तक नहीं पहुंचता या बॉडी के हर सेल तक नहीं पहुंचता। तो जब ये ब्लॉकेजेस को ठीक किया और बॉडी को एक संतुलन में लाया ayurveda के मैकेनिज्म में, तो पूरी बॉडी हील हुई, पूरी बॉडी एक रीजनरेटिव स्टेट में गई। और जब रीजनरेटिव स्टेट में गई तो बाल उग गए।
और फिर करीब डेढ़ साल बाद, दो साल बाद हम इस पॉइंट पे आए 2019 में कि कुछ कंपनी शुरू करनी चाहिए। और वो इसलिए क्योंकि हमारे इतने फ्रेंड्स, इतने लोगों को हमने बोला कि देखो हम ये होलिस्टिक लाइफ जी रहे हैं, हमारे घर में हम ऐसे खाना खा रहे हैं, ayurveda में ये बोला गया है। हमें रियलाइज़ हुआ कि लोगों के पास एक डॉक्टर के पास जाने का ना टाइम नहीं है, वो तीन डॉक्टर के पास कहाँ जाएंगे। और इतनी मुश्किल है ये चीज़ करना, इसे कन्वीनियंट बनाना चाहिए। इसे you know what if this is online, कि घर बैठे बैठे हमें एक ayurveda डॉक्टर का भी चीज़ें मिल रही है, डरमैट की चीज़ें भी मिल रही है और एक गाइडेंस भी मिल रहा है एक जगह से कि कैसे इसे फॉलो करना है ताकि हम अपने हेयर को ग्रो कर सके। तो बस उसी उससे हम निकल पड़े कि हमें लगा कि अगर हम बाल उगा सकते हैं तो आ, को भी, कोई भी उगा सकता है।
कोई भी उगा सकता है। <laughs>
और हमने जैसे क्लिनिकल ट्रायल किए, रिसर्च किया, हमने देखा इस चीज़ की ये पावर ऑफ थ्री साइंस की इतनी अच्छी एफिकेसी है कि हमें हम हम हमारा जो डेटा है वो कहता है 93% लोग जो हमारा ट्रीटमेंट पाँच महीने यूज़ करते हैं उन्हें रिजल्ट्स दिखते हैं।
वाह। तो Traya का जो इलाज का तरीका है वो थ्री स्टेप अप्रोच है, राइट? जो तीन स्तंभ कह सकते हैं हम लोग के Nutrition, Ayurveda और Dermatology.
हम्म,
अगर आप थोड़ा आसान भाषा में हमारे ऑडियंस के लिए समझा दीजिए कैसे कैसे काम करता है ये, क्या करते हैं आप लोग?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो सबसे पहली चीज़ Ayurveda के बारे बात करती हूँ। Ayurveda जैसे मैंने कहा, कहा गया है कि हेयर लॉस बीमारी नहीं है, ये एक तरीका है कि अंदर कुछ गड़बड़ है। और ये जो अंदर की गड़बड़ है, चाहे वो स्ट्रेस, स्लीप, डाइजेशन, थायराइड, जो भी ये सारी चीज़ें हैं, इन्हें Ayurveda में इनके सोल्यूशन दिए गए। हमें लगता है अच्छा स्ट्रेस तो हो रहा है, क्या ही कर सकते हैं, चलो Shampoo बदल लेते हैं। स्ट्रेस का भी Ayurveda में सोल्यूशन, उसके लिए भी हर्ब्स है, उसके लिए भी ऐसी चीज़ें हैं ताकि जो स्ट्रेस आपकी लाइफ में वो आपकी सेल्यूलर लेवल पे आपको अफेक्ट ना करे। तो हर चीज़ का सोल्यूशन है Ayurveda में, पर वो सब इंटरनल है। और एक चीज़ है कि Ayurveda की जो पावर है वो कस्टमाइजेशन में है। इसका मतलब जो दवाइयाँ, जो हर्ब्स मेरे हस्बैंड पे काम की वो शायद किसी और पे ना करे, या जो मेरे पे काम करेगा वो आप पे, क्योंकि हम सबकी बॉडी अलग है, हम सबके रूट कॉज अलग है। तो हमें ये सम, हमें ये समझ आया कि हम कोई मैजिक प्रोडक्ट नहीं बना सकते कि भाई ये खा लो च्यवनप्राश और बाल उगा लो, वो नहीं हो सकता। हमें पहले समझना पड़ेगा उस इंसान की बॉडी को, और इसलिए हमने एक ऑनलाइन हेयर टेस्ट बनाया। तो पहला स्टेप है कि हम हेयर टेस्ट लेते हैं, हम समझते हैं कि बॉडी के रूट कॉज क्या है, और उसके बाद आयुर्वेदिक सोल्यूशन बनता है जो इन अंदर के रूट कॉजेस पे काम करते हैं। जैसे ही वो बॉडी के स्रोतास का ब्लॉकेज हटता है, बॉडी में बैलेंस आता है, तो बॉडी रीजनरेटिव स्टेट में जाती है और बाल उगने लगते हैं। तो ये हो गया Ayurveda, ठीक है। अब चलते Dermatology. Dermatology बहुत इंटरेस्टिंग था। पूरे दुनिया में आज तक दो ही मॉलिक्यूल्स है, फिनेस्ट्राइड एंड मिनॉक्सिडाइल, जिसकी क्लिनिकल एफिकेसी है बाल उगाने की।
अच्छा,
इसके अलावा सब खेलकूद है।
बायोटिन बहुत बोलते हैं, वो भी काम का नहीं है?
सो बायोटिन की मैं बात बताती हूँ।
अगर बायोटिन की डेफिशिएंसी हो तो Hair Fall होता है, और इन लोगों अगर बायोटिन खाएंगे तो Hair Fall रुक जाएगा। पर क्या आपका Hair Fall बायोटिन की कमी की वजह से है या नहीं, ये जानना ज़रूरी है। सो विटामिन ज़रूरी है, बट विटामिन तो ऐसी चीज़ है कि आपको Hair Fall हो रहा है या नहीं, आप मल्टीविटामिन खाइए, क्योंकि आपकी हेयर ने तो स्किन ने तो नेल्स ने तो कोई और चीज़ आपकी बॉडी की इम्पैक्ट हो रही है। तो जो हेयर विटामिन है वो तो हम देते ही देते हैं, और हमने जो इंडियन डाइट है उसमें कुछ डेफिशिएंसीज हो ही जाती है, तो वो एक कोर्स तीन महीने का होता है जो ले लेना चाहिए। मेरा Hair Fall नहीं है फिर भी मैं हर साल एक तीन महीने का कोर्स कर लेती हूँ।
बहुत लकी हैं आप।
<laughs> सो एलोपैथी पे फिर से दोबारा जाती हूँ कि जो दो मॉलिक्यूल्स हैं जिनकी क्लिनिकल एफिकेसी है, मिनॉक्सिडिल और फिनेस्ट्राइड, ये दो क्या करते हैं, जो फिनेस्ट्राइड है वो ब्लॉकर है। ब्लॉकर मतलब आपको याद होगा मैंने कहा था एक हार्मोन है डीएचटी जो जाता है फॉलिकल पे और उसको अटैक करता है।
हम्म।
ये ये जो दवाई है ये डीएचटी को कम कर देती है। तो अगर बॉडी में डीएचटी कम हो जाएगा तो बालों पे अटैक कम हो जाएगा और बाल झड़ना कम हो जाएगा। लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, तो हम ये इसकी जो टैबलेट्स वगैरह है वो हम यूज़ नहीं करते। okay. काफ़ी डर्मैट्स है जो वो यूज़ करते हैं। दूसरा जो मॉलिक्यूल है मिनॉक्सिडाइल, ये एक सीरम है, ये डीएचटी की मात्रा पे इम्पैक्ट नहीं करता, हार्मोन को टच नहीं करता, पर ये क्या करता है, ये बालों पे जब आप वो सीरम लगाते हैं वो बालों की चौड़ाई बढ़ाने लगता है, मोटे होने लगते हैं।
मोटे होने लगते हैं बाल,
तो जो डीएचटी कर रहा है, चौड़ाई कम कर रहा है, वो उसके ऑपोजिट चौड़ाई बढ़ाता है, और वो over a period of time, to be very frank, पाँच महीने जो हेयर साइकिल का टाइम है, टेलोजन से वापस ग्रोथ फेज में आना, एनाजन, वो पाँच महीने अगर आप प्रॉपरली इसे यूज़ करें तो वो जो आपके बाल पतले हुए हैं वो दोबारा मोटे होके नए बाल आने लगते हैं। तो ये दो मॉलिक्यूल्स हैं, और हमने ये देखा कि बहुत सारे लोग इस चीज़ों को यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, पता भी नहीं है, क्योंकि 90% of the market hair fall shampoo और तेल के पास है।
पता भी नहीं है लोगों को।
जो थोड़े से लोग हैं जो ऐसे जगहों पे जिनके पास डर्मेटोलॉजिस्ट का एक्सेस है वो पहुंच रहे हैं, उन्हें शायद ये मिल रहा है। दूसरी तकलीफ ये है कि वो घर आ रहे हैं, दस दिन लगा रहे हैं और उसे छोड़ दे रहे हैं। यूज़ तो पाँच महीने करना है ना। तो तब हमें समझा कि हम अमृत भी डब्बे में दे दें, लोग जब तक लगाएंगे नहीं अमृत को बाल उगेंगे नहीं।
हम्म।
तो हमने फिर एक कॉन्सेप्ट लाया ऑफ हेयर कोच, कि हमारा काम शुरू होता है आपको बेच के, बाकी कंपनियों का काम होता है बेचना, हमारा काम शुरू होता है बेचने के बाद, क्योंकि हमें हमारा काम तब खत्म होगा जब बाल उगेंगे, और बाल उगने के लिए हमको आप पाँच महीने सब कुछ यूज़ करना है।
हाँ। हम्म।
तो जो कोच है वो आप ये सोचिए कि आपको वेट लॉस करना है और जिम में एक ट्रेनर है, वो सुबह कॉल कर रहा है आपको, बोल रहा है नीचे उतरो, जिम पहुंचो, फिर बोल रहा है आज क्या खाया कल डिनर में, क्यों ये खाया, अच्छा ये वाली चीज़ खाओ, ये हटाओ डाइट में से। वो आपको ट्रेन कर रहा है, आपको गाइड कर रहा है, आपको सपोर्ट कर रहा है, वो आपके साथ है।
जब तक आपका वेट लॉस ना हो जाए। तो समझिए कि अब यहाँ पे हमने वो कोच भी ऐड कर दिया है ताकि, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है कि गाइडेंस की ज़रूरत है। इतने सारे क्वेश्चंस हैं इंटरनेट पे, इतना कुछ है, लोग कुछ पढ़ लेते हैं, कुछ गूगल कर लेते हैं। तो अब उन्हें एक जगह मिल गई है कि हाँ हमारे पास एक कोच है, हम अपॉइंटमेंट बुक करेंगे, बात करेंगे और ये कोच हमें सपोर्ट करेगा। हमारा काम तब खत्म होगा जब तक रिजल्ट ना आए। तो ये हो गया आयुर्वेद और सपोर्ट, एलोपैथी भी हो गया। थर्ड पीस जो सबसे ज़रूरी है, डाइट, राइट?
Nutrition,
डाइट में तकलीफ क्या है पता है? सबसे सबसे गंदी एडवाइस जो डाइट में कोई आपको दे सकता है वो है कि हेल्दी खा लो।
हेल्दी खा लो, गलत एडवाइस।
हेल्दी, हाँ मैं बताती हूँ क्यों। आप जाते हैं डॉक्टर के पास, डायबिटीज़ हो गया, ये हो गया, डॉक्टर क्या बोलता है? ईट हेल्दी, तला हुआ कम खा लो। अब घर आते हैं, अब बोलते हैं है तला हुआ नहीं खा सकता। पर हेल्दी का सबका डेफिनेशन ही अलग है, क्या हेल्दी है। अच्छा गुड़ खा लेता हूँ, चीनी खा लूँ, क्या हेल्दी है क्या नहीं है। हेल्थ भी एक ऐसी जगह है जहाँ पे इतना मिथ्स है, इतने कन्फ्यूजन्स है। तो हमने क्या रियलाइज़ किया कि आयुर्वेद में क्लियर प्रिंसिपल्स है कि किस बॉडी को क्या खाना चाहिए, कौन सी सब्जी ज़्यादा खानी चाहिए, कौन सी सब्जी कम, किस तरह का आटा खाना चाहिए, किस कुछ बॉडी को दूध सूट होता है, कुछ बॉडी को दूध नहीं लेना चाहिए। आपको इंटरनेट पे क्या मिलेगा, milk is healthy, good, please have milk, या फिर कुछ लोगों का ओपिनियन होगा लीव डेयरी और whatever, there be school of thoughts, but आपके लिए क्या सही है। तो हमने फिर वो डाइट की कस्टमाइजेशन भी शुरू की कि अगर आपको पीसीओएस है या आपको थायराइड है, आपको और क्या हेल्थ इश्यूज है और उसके लिए हम डाइट में क्या दें। तो एक बहुत ही क्लियर मील प्लान देते हैं हम। ये नहीं कहते कि हेल्दी खा लो, ज़्यादा फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का, ये तो सबको पता है, नहीं जितना होता है लोगों से उतना करते हैं, बट हम एक क्लियर मील प्लान देते हैं साथ में, ताकि उन्हें स्ट्रक्चर्ड अप्रोच मिले कि उनकी बॉडी के लिए क्या अच्छा है। और हमने देखा है कि जो कस्टमर्स वो फॉलो करते हैं उन्हें बाकियों से ज़्यादा जल्दी रिजल्ट्स दिखते हैं।
और ये मील प्लान हर इंसान का एकदम अलग होता है, क्योंकि हो सकता है कुछ आपको सूट करे और वो मुझे सूट ना करे।
बिल्कुल बिल्कुल।
ओके, एक चीज़ और बहुत ही कॉमन है जब हम ये हेयर फॉल, हेयर लॉस की बात करते हैं, जेनेटिक, कि मतलब अगर मेरे मम्मी पापा के बाल बहुत जल्दी झड़ना शुरू हो गए थे तो पक्का मेरे साथ भी होगा ही होगा, है ना? ज़्यादातर लोगों को ऐसा ही लगता है। अब वाकई अगर ऐसा है तो क्या फिर इसका कोई इलाज है कि मेरे मम्मी पापा के बाल जल्दी झड़े थे, मेरे झड़ रहे हैं, तो क्या उगेंगे या नहीं?
सो, सारे जेनेटिक हेयर लॉस रिवर्स हो सकते हैं, क्योर नहीं हो सकते, और ये समझना बहुत ज़रूरी है। सो, समझिए कि आपको जेनेटिक हेयर लॉस है, या कोई पुरुष का एग्जाम्पल लेते हैं, कोई पुरुष stage three male pattern hair loss यानी कि जेनेटिक हेयर लॉस है, उन्हें यहाँ पे एक सर्कल में बाल झड़ चुके हैं, वो ट्रीटमेंट के लिए आए, उन्होंने छः महीने पाँच महीने ट्रीटमेंट लिया, उनको रीग्रोथ मिल गई, उन्होंने देखा कि रिजल्ट्स आ गए, ठीक है। लेट्स से वो सब कुछ बंद कर दें, कुछ ना करे, अगले दिन से फिर से समोसा खाना शुरू, बाहर जाके स्मोकिंग शुरू, कि मेरे तो बाल उग गए, ख़त्म, Traya का ट्रीटमेंट भी मैं बंद कर देता हूँ, सब ख़त्म।
तो वो जो डीएचटी है वो तो बॉडी में बनने वाला है, वो तो आपको जेनेटिक डिस्पोजिशन मिली है कि आपके बॉडी में जो डीएचटी है वो बालों पे अटैक करना है। अटैक आप जिस दिन तक जिंदा रहेंगे लास्ट दिन तक वो डीएचटी अटैक करेगा। ट्रीटमेंट से हमने डीएचटी को कंट्रोल कर लिया, मैनेज कर लिया, प्रोटेक्ट कर लिया, इसलिए रीग्रोथ हो गया। अब धीरे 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 फिर से हेयर लॉस आना शुरू होता है और अगले कुछ आठ एक साल में उनको दिखने लगता है कि ये तो फिर दोबारा आ रहा है, तो फिर वो दोबारा आते हैं। तो समझना ये ज़रूरी है कि आप ट्रीटमेंट लीजिए, रीग्रोथ कीजिए, बट कुछ मेंटेनेंस करना पड़ेगा। जैसे आप डायबिटीज़ होता है आपको तो आप एक छोटी दवाई, या बीपी होता है तो एक छोटी दवाई लेते हैं पूरी लाइफ, क्योंकि उस जिस दिन नहीं ली उस दिन आपकी इंसुलिन कैसे मैनेज होगी। उसी तरह जो जेनेटिक हेयर लॉस है वो क्रॉनिक है, इसका मतलब डीएचटी बनने वाला है, डीएचटी बालों पे अटैक करने वाला है। अब डीएचटी के अगेंस्ट थोड़ी मेंटेनेंस करनी पड़ेगी, थोड़ी चीज़ें। तो हमारा एक मेंटेनेंस प्लान है जिसमें हम एक सीरम देते हैं और एक तेल देते हैं, वो दोनों चीज़ों से वो मेंटेनेंस बनी रहेगी ताकि आप जो आपने इतनी मेहनत से वापस उगाए हैं उन्हें आप मेंटेन करें।
तो मतलब आप एकदम तसल्ली में नहीं बैठ सकते कि चलो अब तो बाल उगाए वापस, अब दोबारा
आप आप वेट को ले लीजिए, आप जिम लगाया, आपने डाइटिंग की, आपने 20 किलो उतारे, बिल्कुल फिट एंड फाइन हो गए, कल से आप खाना शुरू कर दीजिए, जिम बंद कर दीजिए, क्या होगा बताइए?
वापस वेट आ जाएगा। <laughs> सही बात है। और जनरली ऐसा होता है कि अगर मेरे मम्मी पापा के बाल साठ साल की उम्र में झड़ना शुरू हुए थे, पचास साल की उम्र में झड़ना शुरू हुए थे, आजकल हम लोग के साथ पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है कि हमारे तो बीस साल में झड़ना शुरू हो गए, तीस साल में झड़ना शुरू हो गए, ये क्यों हो रहा है?
मैं आपको Traya का डेटा बताती हूँ। एवरेज एज ऑफ पुरुष Traya में इज़ 27।
सत्ताईस साल की उम्र में बाल गिरना शुरू हो गए।
और ये मैं वो लोग हैं जो ये नहीं कि थोड़े से शुरू हुए हैं, प्रॉपर स्टेज थ्री स्टेज फोर कि अब हमें रीग्रोथ चाहिए। तो इन इनका भी यही कहना है कि हमारे फादर को तो पचास में हुआ, साठ में हुआ। और ये वैलिडेट करता है उस बात को जिससे मैंने ये एपिसोड शुरू किया कि आपका स्ट्रेस, आपका खाना, आपका पोषण, आपके बॉडी, आपका मेटाबॉलिज्म, आपकी गट में क्या अब्जॉर्प्शन हो रहा है, आपकी बाकी हेल्थ इश्यूज, ये सब रफ्तार डिफाइन करते हैं आपके हेयर लॉस का। तो आपने अपनी रफ्तार फुल स्पीड पे रखी हुई है तो वो जल्दी आएगा, और रफ्तार कम कर देंगे तो वो बिल्कुल मैनेज हो जाएगा। तो सब हमारे हाथ में है, किया जा सकता है।
और ये हम लोग के जो लाइफस्टाइल में डिफरेंसेस हैं, जैसे हमारे मम्मी पापा शायद हमसे थोड़ा ज़्यादा हेल्दी खाते थे, इसलिए शायद उनका तब जाके हुआ और हमारा इतना जल्दी।
हाँ हाँ, मतलब अनफॉर्चुनेट है। मुझे ऐसे लगता है कि उनके खाने में और हमारे खाने की क्वालिटी में फ़र्क है। आ, उन फॉर सम रीज़न उनकी लाइफ में इतना स्ट्रेस नहीं होता था, या फिर या फिर स्ट्रेस तो होता होगा बट शायद वो मैनेज कर लेते थे, स्लोअर लाइफ थी, इतने सोशल मीडिया वगैरह नहीं था, जो भी मुझे ऐसे लगता है कि कुछ तो हो रहा है इस जनरेशन में।
हम्म।
Um, और मैं काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस हूँ कि हमारे बच्चों के साथ क्या होगा। Um, और मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ नहीं होंगी कि अगर ट्वेंटीज़ में हमें हेयर लॉस आ रहा है और उन्हें डायबिटीज़ आना शुरू होगा,
मतलब जनरेशन दर जनरेशन जो है ये सब कम होता जा रहा है।
क्योंकि उनकी लाइफस्टाइल देखिए। जब मैं उतनी छोटी थी तो मैं इतना टीवी वगैरह नहीं देखती थी, एक जगह पे बैठी नहीं रहती थी, मैं तो खूब खेल कूद करती थी। अब जब मैं इस, अब के बच्चों को देखती हूँ, पैकेज्ड फूड देखिए, कब ऐसे होता था हमारे ज़माने में कि घर में पैकेट खुल रहा है और कुछ खा रहे हैं, इनके तो लाइफ में रोज़ एक पैकेट खुलता है, कभी कुछ कभी कुछ। <laughs> तो वो और हमारे पेरेंट्स देखो तो उन्होंने तो मतलब तीन महीने में एक बार शायद वो रेस्टोरेंट जाते होंगे। हम तो, मेरे पेरेंट्स तो एवरी संडे ले जाते थे और मैं अपने बच्चों को शायद और ज़्यादा ले जा रही हूँ। है अनफॉर्चुनेट है ये चीज़, बट I think ये सब चीज़ों को हैंडल किया जा सकता है। uh, uh, मतलब आई थिंक ये चीज़ों को लोग समझ रहे हैं और कहीं ना कहीं जैसे समझेंगे um, तो चीज़ें सॉल्व की जा सकती हैं।
होपफुली।
यस,
<laughs> एक सवाल मेरा ये है कि जनरली लोगों के दिमाग में ये परसेप्शन है कि चलो बाल अगर झड़ गए, गंजे हो गए तो Hair Transplant तो है ही, हम जाके Hair Transplant करवा लेंगे। तो क्या Traya एक ऑल्टरनेटिव है Hair Transplant का, या फिर जिस इंसान ने इलाज ले लिया Traya से क्या उसको भी ज़रूरत पड़ सकती है आगे जाके Hair Transplant की?
बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है आपने। ट्रांसप्लांट एक, मैं थोड़ा सा ट्रांसप्लांट के बारे में बात करना चाहती हूँ। ट्रांसप्लांट में क्या होता है कि जो नीचे बाल होते हैं, जो आपके अच्छे बाल हैं, उन्हें निकाल कर उस जगह पे लगा दिया जाता है जहां आपके बाल जा चुके हैं। और बहुत अच्छा तरीका है, महंगा है, थोड़ा इन्वेजिव है, सर्जरी जैसा है, पर आ जाते हैं बाल, ठीक है। अब जो लोग ट्रांसप्लांट कर लेते हैं, अगर वो अपने बाल को मेंटेन ना करे, जो मैंने आपको बताया सीरम वगैरह जो मेंटेन करता है, तो उनकी बॉडी में तो डीएचटी बन रहा है। जो आपके महंगे बाल डाले गए हैं न्यू वाले, उस पर डीएचटी आना अटैक करेगा और आपके जो ट्रांसप्लांटेड बाल है वो धीरे धीरे फिर से गिरने शुरू होंगे। तो ट्रांसप्लांट के लोग भी Traya के पास आते हैं और बोलते हैं कि अच्छा हम आपकी ट्रीटमेंट लेंगे क्योंकि हमें ट्रांसप्लांट के बाल भी बचाना है।
अच्छा।
तो पहले तो मैं ये बात समझाना, अब मैं चलती हूँ कि किससे ट्रांसप्लांट करना चाहिए और क्या Traya ऑल्टरनेटिव है। तो मैंने आपको बताया Traya में एक हेयर टेस्ट है जो बिल्कुल फ्री है वेबसाइट पे। जब आप टेस्ट लेते हो तो हमें समझ आता है आप किस स्टेज पे हो। अगर आप स्टेज सिक्स पे हो तो Traya की वेबसाइट में आप कुछ नहीं खरीद सकते, हम आपको खरीदने नहीं देंगे, क्योंकि हमें पता है कि स्टेज सिक्स के फॉलिकल सील हो चुके हैं।
अच्छा, ऐसा क्यों?
अगर हम आपको ट्रीटमेंट देंगे तो हम आपके बाल नहीं उगा पाएंगे, और हमें प्यार है हमारे 93% सक्सेस रेट से, तो हम चुनते हैं उन लोगों को जिन्हें हम हेल्प कर सकें। हम उन लोगों को नहीं बेचना चाहते जिन्हें कि हम बाल नहीं उगा सकते। तो जब स्टेज सिक्स वाले लोग आते हैं, हम उन्हें वहाँ कहते हैं कि you are probably good candidate for transplant. हम उन्हें ट्रांसप्लांट की इंफॉर्मेशन देते हैं, हम कहते हैं हमारे पास तो नहीं है ये सर्विस, लेकिन आप कोई भी डॉक्टर के पास जाइए और ये सर्विस करिए, पर आपका वो समय आ गया है कि आप ट्रांसप्लांट कीजिए। तो अगर आप seven stages of hair loss देखिए, वन टू फोर Traya, फाइव भी Traya ले सकते हैं, सिक्स सेवन डेफिनेटली ट्रांसप्लांट। बहुत सारे लोग स्टेज थ्री में ट्रांसप्लांट करने चले जाते हैं। वो मुझे लगता है कि आ, मतलब एक शॉर्टकट है, आप अवॉइड कर सकते हैं, आपकी मर्जी है कि अच्छा मेरे को सर्जरी करके एकदम से उगा देना है या मुझे अपनी बॉडी को हेल्दी बनाना है। अगर आप उस माइंडसेट से आ रहे हैं कि मुझे हेल्दी बनना है, देखो हमारे पास कोई मैजिक नहीं है कि एक प्रोडक्ट लगा लिया बाल उग गए, यहाँ कोई मैजिक नहीं है। अगर शॉर्टकट चाहिए तो आप ट्रांसप्लांट करा सकते हैं, बट अगर आपको हेल्दी बन के सही तरीके से लॉन्ग टर्म रिजल्ट चाहिए और अगर आप वन और फाइव के बीच में हो तो Traya किया जा सकता है, otherwise the only option is transplant. Transplant ले लीजिए, पीआरपी ले लीजिए, जो भी अलग ट्रीटमेंट्स होते हैं।
मतलब ये ज़रूरी है लोगों के लिए जानना कि Hair Transplant भी ऐसा नहीं है कि आपने एक बार करवा लिया तो ज़िंदगी भर सर से बाल गिरेंगे ही नहीं, वो आपका हेयर लॉस फिर हो सकता है।
तो मैंने जो आपको मॉलिक्यूल बताया एलोपैथी में, दो जो क्लिनिकली प्रूवन मॉलिक्यूल है, उसमें जो मिनॉक्सिडाइल है वो आपको डर्मेटोलॉजिस्ट जो ट्रांसप्लांट कर रहा है वो आपको ज़रूर लिख के देगा और वो बोलेगा इसे रोज़ लगाते रहिए अगले दस सालों तक, जब तक आपको ये ट्रांसप्लांट के बाल सर पे रखने उस दिन तक लगाते रहिए। क्योंकि मिनॉक्सिडाइल क्या करेगा, आपके डीएचटी और बालों के बीच में एक प्रोटेक्टिव वो स्टिमुलेटर है, वो डीएचटी जो कर रहा है उसका ऑपोजिट करके आपके बालों को बचा के रखेगा, तो वो मेंटेन करके रखेगा आपके ट्रांसप्लांट।
सवाल सलोनी मेरा आपसे थोड़ा हटके है। देखिए, हर इंसान चाहता है, हम में से जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं हम सब यही चाहते हैं हमारे बाल एकदम घने हों, अच्छे हों, लंबे हों, हेल्दी हों, और सबकी यही ख्वाहिश होती है, पर हर कोई इतना लकी भी नहीं होता।
बिल्कुल
बहुत लोग ऐसे हैं जिनके बाल गिरते हैं, गंजापन आता है, और क्योंकि बाल एक ऐसी कॉस्मेटिक चीज़ है जिसको लुक्स के साथ को रिलेट कर दिया जाता है, तो इन लोगों के मन में एक हीन भावना आ जाती है, स्पेशली कि लोग हमें देख के क्या सोच रहे होंगे, मैं अच्छा नहीं दिख रहा हूँ, और इन सारी बातों का असर उनके मेंटल स्टेट पे पड़ता है, कॉन्फिडेंस उनका बिल्कुल कम हो जाता है।
बिल्कुल।
ऐसे लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगी?
आ, मैंने तो मेरे हस्बैंड को इस चीज़ से गुजरते हुए देखा है। डेफिनेटली ये बहुत ही ऐसी चीज़ है जो मेंटल स्टेट पे अफेक्ट करती है, कई केसेस में डिप्रेशन कॉज करती है। आ, मैं ये कहूँगी कि या तो आप इसे एक्सेप्ट कर लीजिए कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बहुत लोग हैं जो बिल्कुल बॉल्ड लुक कर लेते हैं और रॉक करते हैं बिल्कुल बॉल्ड लुक पे, बिल्कुल बढ़िया। कोई कंपेयर करना या कोई बाल अच्छे होना ज़रूरी है वाली बात तो है नहीं, आप एक्सेप्ट कर लीजिए। पर अगर ये आपको अफेक्ट कर रहा है तो आपकी चॉइस है कि आप हेल्दी बनिए और आप एक सही ट्रीटमेंट लीजिए, डॉक्टर प्रिस्क्राइब ट्रीटमेंट लीजिए। आप समझिए कि ये आपके हाथ में है, देर इज़ चॉइस, मुझे करना है या नहीं करना है। Shampoo लगा के कुछ ना करके एक पैकेट एक पैकेट सिगरेट स्मोक करने के बाद आप क्रिब मत कीजिए कि मेरे बाल झड़ रहे हैं, क्योंकि आपकी आपने चूज किया है आपको क्या करना है। So I feel that there is hope, उम्मीद है, वो आपका डिसीजन है।
पर आप सही इलाज चूज़ करिए और हर इंसान की कही हुई बात पर यकीन मत करिए, हर चीज़ को देख करके उसे ट्राई मत करिए जब तक कोई एक्सपर्ट आपको वो प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के लिए नहीं कह रहा है, राइट?
बिल्कुल। बिल्कुल।
सलोनी, एक सवाल मेरा Shampoo से जुड़ा है। बहुत बार हम ये देखते हैं कि उस Shampoo में क्या इंग्रेडिएंट है, वो किस चीज़ से बना है। तो जैसे अभी हम लोग प्याज की भी बात कर रहे थे कि लोग प्याज खा नहीं रहे हैं, सर पे लगा रहे हैं, तो ऐसे और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं क्या जो कि आप खाएं तो ज़्यादा बेहतर है और सिर्फ उनका Shampoo इस्तेमाल करने से काम नहीं बनेगा?
बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। मैं प्याज की अलग से बात करती हूँ, पहले इंग्रेडिएंट्स की बात करती हूँ। बहुत सारे अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स हैं, जैसे Ayurveda में आपने कहा भृंगराज है, आंवला है, ये सब बहुत अच्छे हैं बालों के लिए। लेकिन ये किस कितने पोषण में यूज़ करना है और इन्हें खाना है वो मिस आउट हो गया है। उन इंग्रेडिएंट्स का मिसयूज़ हो रहा है। वो कहीं जाके एक Shampoo की फ़ोटो में लग गया और आप पीछे देखेंगे तो point one percent some extract और समथिंग डाला गया है जिसका कोई मतलब नहीं है। भृंगराज बहुत सुपीरियर, बहुत अच्छा हर्ब है, हम उसे देते हैं इन आ, हमारा एक प्रोडक्ट है उसमें देते हैं हेयर रस में, जो खाया जाता है।
okay.
तो जब वो खाओगे तब उसका उपयोग या फायदा होगा, rather than just putting it in a shampoo. और आप ये सोचिए Shampoo दो मिनट आपके बाल पे रहेगा, आप पानी डाल देंगे तो ऐसा तो क्या पावरफुल उसमें वो होगा कि वो Shampoo की बॉटल का पॉइंट वन परसेंट का भृंगराज जब दो मिनट आपके बालों पे लगे और कुछ चमत्कार कर ले। अब मैं बात करती हूँ प्याज की। सो, प्याज के लिए एक रिसर्च की गई थी, एक टाइप का हेयर लॉस होता है एलोपेशिया एरिएटा, जिसे कहते हैं, जिसमें से बिल्कुल कॉइन साइज कहीं पे भी पैच हो जाते हैं और वो जो सर्कल बनता है वो यहाँ भी बन सकता है, दाढ़ी पे भी हो सकता है, हाथों पे भी हो सकता है, कहीं भी हो जाता है। वो एक ऑटो इम्यून कंडीशन है, मतलब उस एरिया में जो सेल्स हैं वो डिसाइड कर लेते हैं कि यहाँ हम बालों को उगने नहीं देंगे, और वो बिल्कुल क्लीन पैच होता है, जैसे आप जैसे हमारी चीक है ना, वैसे बिल्कुल क्लीन पैच बन जाता है। तो एक किसी ने रिसर्च की कि जब ऑनियन जूस उस पैच पे लगाया तो ऑनियन में सल्फर होता है जो एक इरिटेंट है, तो वो इरिटेंट की वजह से उन्होंने देखा कि उस एरिया में ऑटो इम्यून का जो कंडीशन है वो कम हुआ और रीग्रोथ आया।
अच्छा।
वो सिर्फ एरिएटा के लिए ट्रू है।
एरिएटा यानी
वो जो टाइप का हेयर लॉस है उसके लिए, और सिर्फ उस पैच एरिया में उन्होंने ये, तो ये रिसर्च को यूज़ करते करते करते, मिसयूज़ करते करते वो ऑनियन पहुंच गया पहले होम रेमेडीज़ में, फिर लोगों ने जूस निकाल के लगाना शुरू कर दिया, फिर लोगों ने तेल बनाना शुरू कर दिया, फिर लोगों ने Shampoo बनाने शुरू कर दिया, अब तो हर चीज़ में वो पहुंच गया है।
जी।
तो वो इस तरह से चीज़ें मिसयूज़ हो जाती है। पर जैसे मैंने कहा कि इन इंग्रेडिएंट्स को कैसे यूज़ करना है और कनेक्टिंग it to कि आपका हेयर लॉस क्यों हो रहा है is very important.
Okay okay, और एक चीज़ और, पूरी कॉन्वर्सेशन में एक शब्द जो बार बार आया है वो है स्ट्रेस, है ना?
हम्म
हर डॉक्टर, हर एक्सपर्ट ये कहता है कि भाई स्ट्रेस मत लो। अब कहना तो आसान है पर कैसे ना लें स्ट्रेस? तो क्या Ayurveda में कोई तरीका है, कोई इलाज है कि भाई स्पेशली स्ट्रेस से होने वाला जो Hair Fall है, हेयर लॉस है, उससे कैसे निपट सकते हैं?
बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। स्ट्रेस तो रहने ही वाला है, कुछ नहीं किया जा सकता। तो Traya में एक प्रोडक्ट है हेयर रस, जिसमें हम, आप ये सोचिए बालों का च्यवनप्राश, वो सारे हर्ब्स हैं जो बालों के लिए अच्छे हैं, उसमें हम स्पेशली एक हर्ब डालते हैं अश्वगंधा। अभी अश्वगंधा आप ऐसे सोचिए कि Ayurveda का हर्ब फॉर एंग्जाइटी। तो जैसे आप साइकेट्रिस्ट के पास जाएंगे एलोपैथी में तो उनके पास दवाइयाँ होती हैं, जैसे अगर आप वेद के पास जाएंगे कि मुझे स्ट्रेस हो रहा है, मेरे को एंक्शियसनेस हो रही है, मैं सो नहीं पा रहा हूँ, जो स्ट्रेस के साइंस होते हैं कि आपको जैसे एग्जाम से पहले होता है या कोई जॉब इंटरव्यू से पहले होता है कि मुझे आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है, अश्वगंधा काम करता है। तो वो हम यूज़ करते हैं ताकि एक लेवल ऑफ कामनेस बनी रहे बॉडी में। सेकेंड, एक बहुत ब्यूटीफुल प्रोडक्ट है कॉल्ड नस्य घृत। Ayurveda में कहा गया है कि नस्य घृत यानी कि आप घी के ड्रॉप्स को जब नाक में डालें, वो सबसे पावरफुल तरीका है आपको काम करने का और यहाँ की प्रॉब्लम एरियाज को सॉल्व करने का। तो हमने नस्य घृत में दो हर्ब्स डाली है, जिसमें से एक है यष्टि मधु, तो वो स्ट्रेस कामनेस भी करता है और हेयर रीग्रोथ पे भी काम करता है। तो वो बिल्कुल घी होता है, प्योर घी, आप समझिए एकदम हाई क्वालिटी घी, जिसमें उसको एक एक प्रोसेस से एक हर्ब के साथ धोया जाता है बार बार, उसके एक आइट्रेशंस होते हैं। और वो घी को अगर आप रात में दो ड्रॉप डाल के आप सोएं तो आपको बिल्कुल अच्छी छः घंटे की नींद आएगी। जो लोगों को नींद की तकलीफ होती है उनको हम ये देते हैं, जिनका हाई स्ट्रेस होता है उनको हम ये देते हैं, और वो रीग्रोथ में भी हेल्प करता है। सो है, सोल्यूशन है। um, ये कहना कि स्ट्रेस से बाल झड़ रहे हैं तो मैं हेयर स्पा कराने जा रही हूँ, वो गलत है। <laughs>
मतलब सही अप्रोच, सही इलाज ज़रूरी है। हो सकता है हेयर ग्रोथ वापस, ज़रूरी नहीं है कि एक बार सर से बाल चले गए तो आप परेशान हो जाएं, दुखी हो जाएं कि अब तो कभी वापस नहीं आएंगे। अगर सही इलाज किया जाए तो बाल वापस आना और हेल्दी आना मुमकिन है।
बिल्कुल।
Thank you so much Saloni, आपने I think हमें बहुत अच्छी जानकारी दी है, बहुत इन्फॉर्मेटिव जानकारी दी है और बहुत सारी चीज़ें जो आपने मुझे बताई हैं मैं पर्सनली खुद ट्राई करूँगी और मैं चाहती हूँ हमारे ऑडियंस भी देखें, जांचें, और सही इलाज लें, कोई भी गलत फहमी के चक्कर में ना पड़ें, कोई भी गलत एडवाइस ना लें, सही इलाज लें अपने लिए जो उनको सूट करता है वैसा इलाज लें। Thank you so much Saloni, हमें समय देने के लिए, Lallantop पे आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
Thank you.